आज हम निकले संडे राइड पर थोड़ा बोसम भी मसत हो रहा है और जा रहे हैं नेलखंट महादेव यह करीब अजमेर से अराउंड 75 या 80 किलोमेटर है तो लगबग एक घंटा करीब लग जाएगा पहुचने में अभी पैट्रोल भी डलवाना है पैट्रोल दलवाखे निकलते हैं तो पैट्रोल भर्वा लेते हैं तक कि फुल अब पैट्रोल करवा दिया है फुल ज्यादा दूर नहीं है तो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा और ज्यादा पैट्रोल की जरुद भी नहीं कड़ेगी अधर से निकल लेते हैं बारिश के वज़े से पूरी मस्त ग्रेंड़ी हो रहे हैं यहां पर हमारे साथ आज है गोड़ा भाई मेरा कजन है यहां से जो सामने ब्रीट देख रहे हैं तो राइट साइड में यह जैपूर की तरफ चल जाएगा और लेफ्ट साइड में व्यावार एमदाबाद इदर गुजरात वंबाई वगरा इदर निकल जाएगा तो राइट साइड में जाना है पर जाना पड़ेगा मतलब यूटन लेकर निकलना पड़ेगा ऐसे ब्रीज को पर कि अ क्यों अ एंबलेश को निकलनार ते बैले हैं एमदोलेश के बीच मेंना प्राइब और रहे जिथ लुए निग ले लो य लुए लो भी लुए कि एंबुलेस के सामने से हमेशा गाड़ी हटा देनी चाहिए क्या पता किसी को कितनी एमर्जंसी हो कि यह सीधा रोड गुजराद के लिए निकल जाएगा बट हमको जाना है ब्यावर कि यह देखो इन तो इतना रहता है रोंग साड़ से लेका हैंगे दर कि बले एक्सिदेंट ही क्योंना हो जाए इनका आज काफी टाइम बार लॉंग राइट पे निकला हूँ लॉंग राइट के शोट राइट बोल सकते इसको कि लगव सेवेंटी एप सेवेंटी फाइफ यह एटी सम्थिंग है कि यहां पर हाइवे पर विंड इतनी आ रही है मतला गाड़ी गाड़ी चला रहे तो गाड़ी को लहरा रही है ऐसा हो रहा है कि असलिए इस पीड़ी मैंने मिनिम्म रख रखी है कि अधर सिक्ष्टी सेवेंटी यहीं स्पीड आराम से जाएंगे को दिक्कत नहीं अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना कि यहां कोई गाव है कि अभी यहां कोई गाव है कि अभी लगबग व्यावर दस यहां बारा किलो मिटर हो रहे है है कि और महां से ब्यावर से करी पड़ेगा 25 संतिंग पड़ जाएगा कि पहाड़ों तो किते गिरिन रही है कि अधिने तेज धूबी नहीं है कि नॉर्मली यह लगवक है कि जाता है कि अधिने नहीं है कि अधिने धन्यार कि खादि कि अधिने रहीं जाएगेए कि अज़ावर का ट्वल्प क्रोस कर लिया है कि द्यावर हमने क्रोस कर ली है कि यहां से लगवग 19 किलो मेटर और बता रहा है कि अभी मैप लगाया था कि वह पूरा रास्ता एक नंबर है कि अज़ा एंटिक एंटिक प्रोग अज़ा एक यह यहां से निलकड मावदे फ्रासा इस्टार्ट है कि अगे जगे देखिए कि अज़ा है कि अज़ा है कि अज़ा है कि अज़ा है कि लगता है तो काफी बीड होगी यहां पर अज़ा है कि अज़ा है कि अऑच कर दो इस टो इससो हो गवालय है वेच दीड प़ी है अज़ा को कि अज़ाए गह उटारा भी तो अज़ा लारा कि अजय को आतो मेला या रहे है आपे सावन गा कि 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 कॉर्ण यह आगे हम नीलकड महादेव अब अब और बीड काफिर हो रही है यह आपे अब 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 लाइन के अइसे लमगे है हुआ है हाफ यह इसले अब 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 आप इसले अब आप आप्तरो कर दो जो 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 जारे हुपारे कर दो इसको लोने खेंग आया तो इसको फुरा बराव रहता था पर आज बेड़ होच जादा है जादा होच वप्रहा को ड्यादाखा है जादा है है को ड्यादाने से म states हो नेया थोजकतं बढकर स्फूंदोर जो है हम इस earlier रगए के जाना वो एको तार दियो ची कि वो जट के यूज कि introduced खायोगोड़ा को पोचल मीजिस पाहिए। होचोजी दूने अधियोगोड़ा कोका ज्लाधे सोकी भाम कॉन्हाई। बारचे को बहुते ऑड़े हैं अधिक्स कारहें जबाहिए। सब्सक्तार निवे वर हम जब नीचे अधिक हम जबारे है। वो नियात शुआ देता अच्छ पार के जयात टॉर्ण वर देला, आ्रोन दी देला, जड़ो दोर्ण जयाते नदन जयात गाइब, जड़ोडड़ा जोड़ू जड़ू दात, जड़ूरू ज़दे लिया जड़ू दिदे önce कि अभी हम वाफस नीलकट मादे के मंदिर में आए हैं हमारी जो इंट्रू वाली फाइल ती वो क्रेफ्ट हो गई जी इस वजे से वाफस आना पड़ा मेरा नाम रविदा जोशी है और वरतमान अभी या नीलकट मादेव के इस्तान पे पून जिम्मेदारी है यह नीलकट मादेव का इस्तान अति प्राचीन और अरावली परवत शंकलाओ के मद्य में बसा हुआ शंगी रिशी की पावन तपोस्त ली है इस इस्तान की चर्चाएं बहुत से सोचल मेडिया गूगल आदी पे भी इसकी पूरा है और बहुत से आप जैसे माद्यमों से इस इस्तान का प्रभाव और बढ़ रहा है यहाँ सबसे बड़ा यह पूरा एक वज्ण शेतर पड़ता है पूरा जन्गल पड़ता है इस इस्तान पर शेर वगर अबालू क्यों जंगली सारे जीव यहां आज भी है आज भी बिचरन करते हैं पानी का एक अथा भरा होने के कारण सारे जीव जनतू भी यहां पानी वानी के लिए आते रहते हैं पर कहते हैं कि यहां शंगी रिशी की बहुत प्राचीन इस्तान है और शंगी रिशी के बारे में अगर शुक्ष्म में जानकारी देऊं तो यह कश्यप के पोत्र यानि की विभांडग के पुत्र हुए विभांडग रिशी ने इसा तब किया इतना तब किया कि इंद्राचन भी डोलने लगा इंद्र को भी अपने आप से खत्रा होने लग गया कि अगर इसका तब अगर हो गया तो हमें इंद्र प्द्द गवाना पड़ेगा तो उन्होंने अफ्षरा बेजी उर्वशी नामक अफ्षरा को बेज करके उन रिशी विभांडग रिशी की तपश्या भंग करने के लिए उसको आदेश दिया वह अपने परियास में सफल भी रही तो जब तपशील विभांडग ते तो उसने हिरनी का रूप दारण किया यहने काम मों में इतना वह उत्परित हो गए कि हिरन हिरनी के रूप में जल विहार किया उससे जो पुत्र के प्राप्ति हुए श्रंगी रिशी से पुत्र रूप अपना काम पूरा हो चुका यह वापस अपने इंद्र लोग में चली गई तो विभांडग को बड़ा क्रोध आया समस्त इस्त्र जातियों से द्वेश भावना हो गई कि यह ऐसी होती है तो अपने पुत्र को यह संगव ले लिया कि मैं किसी इस्त्री की छाया ही नहीं अच्छे तपस भी हुए अब इधर क्या आकर राजा रोमपद यानि कि दश्रत के मित्र थे रोमपद राजा रोमपद थे और इनकी भी एक बड़ा गूड रहिश्य है कि राम की एक बड़ी बहन भी थी शांता जिसका नाम था शांतना यानि कि कोसल्या की सबसे पहली वर्षणी कि वह वर्षणी राजा रोमपद के साथ ब्याई गई थी कि इधर उनके भी कोई संतान नहीं हो रही थी तो मित्र बड़ उनने वादा कर लिया कि जो पहली संतान होगी मैं आपको दे दूंगा तो उसके सबसे पहले बड़ा कन्याई हुई शांता तो उनको रोमपद को वेदी अब इधर रोमपद पूर चारों तरफ अकाल गरस्ता सारे मंत्री मंडल रिशीवरों की ज्यानियों की वह चर्चा हुई कि क्या किया जाए इससे अकाल तूड जाए तो यह अकाल दूर हो सकता है नहीं तो इसका कोई दूसरा उपाई नहीं है कब उनको बुलावे कौन उ विबांडग रिशीय भी है नहीं तो उनको और तो कोई ला नहीं सकता है इस्त्रियों की उन्होंने कभी शकली नहीं देखी इस्त्रिया होती कैसी है तो इनके माज्यम्च उनको लाया जा सकता है तो कुछ दास्यों को राजा ने भेज़ दिया दास्यों को भेज़ करके व कि अभाव्य स्वागत किया गया था उनका बुद्भारी स्वागत के साथ जैसे उनका आजन किया तो वहां से भव्य वरिष्टी होकर के और चारो तरफ जल्मगन चारों तरफ अच्छा पानी हो गया और अकाल तूढ गया था अब इदर अब उनके विभांडग रिशी आने उनके पिता के कुरोध से कौन बचे है तो आचारियों ने बताया कि आप ऐसा करो कि अपनी पत्नी पुत्री है इसका विवा इनके साथ कर दो तो शांतना का जो राम की जो बड़ी बेहन थी शांता उसका विवा शंगी रिशी के साथ कर दिया और विवांडग को जब पता चला वह को रोत के साथ आये थे लेकिन पुत्र बदू के रूप में अपने पुत्र के साथ देख करके उनका घुस्सा भी शांत हो गया था और वह भी आस्री बचन देख करके वहां से चले गए वही शंगी रिशी ने ये पूरा रावली प्रवत पूरा भारत वर से जहां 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 राम राजी हुआ यहां जहाराम जी ने आपको वनवास के अंदर पूरा वर्नन आता है कहां का Ram ने गये अपना अपना पूरा वीरत पांडू के अग्यादवास तक का यहां मिलता है रामवास का यहां मिलता है राम जी ने जब बन के अंदर जिब रास्ता तो यही था उत्रदक्षनी रास्ता था इसी से पूरे जब जब का कल्यान करते हुए प्राणी मात्र का जीव मात्र का कल्यान करते वे अपने आगे बढ़ेते हैं तो वरतमान में देखो ऐसा है कि वरतमान में तो भूत कुछ चल रहा है लेकिन वरतमान में अगर जिया जाये तो अच्छी बात है क्योंकि मैं आपने चलो एक वरतमान की बात कही दी तो मुझे एक बात याद आई तीन इकाल बताये गए हैं भूत काल बविशेकाल और वरतमान भूत बविशे और वरतमान अब होता क्या है कि आज की पीडी है आज की जो शिक्षा है इसके विशे में मैं तोड़ा आगे बोलूँगा लेकिन इसको कोई समझ नहीं पा रहा है भूत कालव होता है जो बीत चुका है जो बीत चुका है यानि कि यह अनुबव है उसमें हमें क्या अच्छा किया, क्या बूरा किया, हमें क्या कमी रही हम क्या कर सकते थे, क्या नहीं कर सकते यह ज्यान हम से प्राप्त हो जाता बूठ काल से जो बीत चुका उसे चिनतान में गरसित नहीं होना चीए और भविष्य जो किसने देखा नहीं विश्य किसी ने देखा नहीं फिर भी भविष्य के लिए लगे रहते हैं यह वह यह वह इससे क्या होता है अगा वर्तमान ही नहीं सकता है इसलिए भविश्य की निदिका निर्मान करने के लिए वर्तमान को जीना पड़ेगा यह समय बहुत शंशन है एक समय यह पल पल भी बहुत भारी है यानि कि आज आपने एक नीव रख दिया व्रक्ष लगा दिया उसके एक समय अवदी होती है कि वह समय परतमान में अगर लगा दिया होता तो भविश्य में जाकर के भूद्गाल की चिंता नहीं करने पड़ती है इसलिए समय का सुद्वियों करना सी को समय इंपोडेंट है यह किसी का अधिन नहीं है अब इस समय के कैसे जिये जाए अब आज के समय क्या हुआ गा एसा कर दिय कर लिए खी खीचक्री बना दि किसी के समझमी नहीं आता है किसी को समझ आऊ तो यह समस्ता नहीं क्यों कि ऊसका भारी दुष्परी नाम है यानि कि आज से पहले अगर लिखा जाए कि तो भुकरम अदिथ्य के समय से और चला जाये कि विक्रम संबत की स्ताफना उसी समय से हुई थी यह तो अपने पास में प्रमान पड़े हैं बाकी के पहले के प्रमान तो जैसे नालंदा जैसे विद्धिविद्याले भी जला दिये गए थे सब कुछ इधियास को निष्ट किया गया था लेकिन विक्रम अधित्ये को देख जाये तो उनके पास नवरतन थे और नवरतन ऐसे थे पूरी अकंड भारत की स्ताफना में बहुत उनकी भूमिका थी यांति की देवता तक वह साहिता लेने आते थे उनसे देवता भी उनसे साहिता प्राप्त करने आते थे इसे विक्रमा दित्ये हुए और आगे चलकर के बहुत से भारत में ऐसे भीर हुए ऐसे महागुरु हुए धरम गुरु हुए जिन्होंने अपना सबकुछ निश्टावर करके त्याग भावना से देश को राष्ट को सबकुछ दिया है पर कारण यह हुआ है कि कुछ आकरंता हो के मन में सदा से यह ताग भारत सोने की करो यह करो वह करो करते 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 उन्होंने आकरमन पे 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 आकरमन इत्यास भरा पड़ा है आपने सुना होगा इत्यास का कभी पढ़ना तो उनको कुछ प्राप्त नहीं हुआ यानि याज दिखा ओगए के नियम के साथ अगरर प्राणी मांतर प्राणी महीं जिब तो मैं चाता हूं कि पता न आतना हा देढ़े क्योंकि उनकर भोग विशे वास्तना से लिप्त कर दिया गया है ओल्ली वोड जो दिखा हो गये नंगा चयत देखेंगा घाशड़े डीजा कि ऐसा फ्ली यह कि यह थो इसने को इस सकता को अब जब इनके आकरंता होने के सब कुछ होने के बाद जब हुआ तो फिर क्या हुआ का नरसंगार हुआ था विद्वानों का नरसंगार किया गया नालंदा जैसे बड़े-बड़े विस्विद्या ले जला दिये गए अपने धार में कि जितने भी मंदिर मठ जितने राज पूर्सों का जो चलता था उन सब को मारा गया था अच्छे विद्वान ब्रामनों की अत्या करी गई तो नरसंगार चलाता अब नरसंगार को अपने संस्कृति को बचाने के लिए फिर क्या वा कंटस्त विद्या का ग्यान हुआ क्योंकि मूल तो बचा ही नहीं वास्त्रिक जो मूल था जो प्रमान था वो प्रमान भी आता है कि उसको एक वेदी को दुएदी हो गया को त्रिवेदी हो गया को चतुरवेदी ऐसे ब्रामनों में हमारे शाका भी लगती है वो एक ठीक है विवस्ता के हिसाब से उनका निर्मान हुआ पर यहां वास्त्रिक्ता में अगर जाया जाये तो यहां आप व पर व्यक्ती को विचार करने के लिए के ता हूँ कि जब भूच और भूस ऐसे रिशेमुनी थे ऐसे विद्वान ठे जिनको को यज़ यह मिला ही नहीं कि मेरा इसको में दे सकूऊ तो वह ग्यान उनके साथ ही चला गए लिए रैखाइओं कुछ ऐसे व्यक्त है जिनको तो फिर मेरे चाया फिर मेरे चाया वहां से अब तक कि कितने तुटिया कौन सुधार पाएगा अब गोई हर बात का प्रमान मांगे तो प्रमान वह कहां से लाएगा दूसरी बात कुछ महापुरुशों ने जैसे अपने पास आज भी है रसाइन विद्या है तंतर विद्या है पक्षी वगरा सुकून यह आज भी चलते हैं को जो तिसके जो आध्यान है ना यह कभी गलत नहीं है जो वास्तरिक्ता सत्य है ना उसी पर प्रकाश डालना यृशियों मुणियों ने किस आत्मा अजर मेरा आत्मा कभी मर्ती नहीं है ये कभी नहीं मुझत ये तो अनुष्यों मुञ भागश मेरा ध्यान करेगा हम यहीं विच्रन करते हैं महारा पुनार पुनर जनम होगा दर सलीन होती है правильно पुनर अनका कर टर प्रकाश वह किसी के कहने पर और किसी के सोचने से यह कभी नहीं चलते इसवें सीले करम शीले और वर्तमान के साथ निरंतर चल रहा है उसको कहीं कुछ कहने कि अपना करफम्य बहुत कराने कि आफ़ शक्ता नहीं आवशक्ता उनलोगों को की सुपत हो कि अपने वास्त्विक मूल को जड़ को छोड़ करके कोई व्यक्ति अगर पंक आजावेर सोचे कि मैं उड़ने लग गया हूं मैं तो सब कुछ हूं तो उसकी मुर्खता है यानि ये किन्नर एक किन्नर सुंदर नारी से भी अपना संगार करके कि यह अपने आप आपको अपमानित कर लेता है क्यों नारी तो वहन नहीं हो अपने आपके साथ कि एन्याइख कर जाता है कि यह राश्च विरोदी यह देश विरोदी वाले जो छो хूंतित जो लोग हैं वो ऐसे ही अपने आपके साथ अन्याई करते जा रहे हैं क्योंकि कहते हैं ना एक वो हमारे कावत हैं कि पेर में मोच और ओची सोच इनसान को आगे नहीं बढ़ने देती इसलिए ये सत्य है कि जिसके मन में अटक है वो ही अटक रहा वाकि कोई नहीं अटक रहा है ये स्वार्थ ये मेरा ये मेरा ये मेरा ये स्वार्थ इनसान को अटक रहा है मैंने ऐसे ऐसे पढ़ता भी हूँ देखता भी हूँ और सामने हुए हुए महाबार्थ जैसी रचना पहले ही हो चुकी थी और किसलिए हुई थी मावारत एक जमीने टुकड़े के चकर में अगर पांडवों को जानते भगवान स्वेहम कृष्ण ने जब जाकर के शानती प्रस्ताव रखार भगवान स्वेहम जब जा रहे हैं समझा रहे हैं और वो नहीं समझना चाहते हैं तो आप और हम तो होते ही कोने दुनिया को समझा देंगे इसलिए यह कभी विचार मत करोगे वो अगला समझ जाएगा नहीं समझने वाला समझने वाला नहीं समझेगा वहां उस विशे में कभी नहीं पढ़ना चीए बाकी धर्थी कभी बीज नहीं कोती है एकांत चित्तो करके अपने आप में विचार करना चीए जो आज के कहते हैं यह मनी इज लाइफ लाइफ इज मनी यह इसी बरबादी कर दिये देश की कि माबाप को भूल गए अपना करम बूल गए अपना संसकार बूल गए सब कुछ बूल गए यहां तक कि लोग भगवान पर भी उठाने लगे शब्द भगवान क्या है वो क्या होता है यह सब पाखंड है यह फलाना यह धीड़ा है उनको मुर्कों को यह पता नहीं अप तो विज्ञान भी आ गया है यह ना यह एसे प्रमान है संस्कित से सब्सब्दों की उतपत्ति हुई है यह आधी अनाधी से चला आ हरा है उसका प्रमान भी मिल रहा है यह नीनिलकन मादेव मंदिर में असी प्राचेन है वर्तमान में में यहीं हूँ और यह मेरा एक संकल्प है यह जगह भूत रमनिक है बहू यह इस्तान पे मेरा आने के बाद एक ही लक्ष रहा है एक ही संकल परा है कि में वेदी गुरुकुल की पुनर इस्तापना करूँ वर्तमान में में यहाद मेरे पाद 4-5 शिश्य हैं जो निशुल के करमकान जोतिसादी का पूरा ग्यान ले रहे हैं जिसके साथ साथ जीव रस पूरुक्षिल हो जाएगा तो इसे किसी पर डिपेंडेट रहने की आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी दूसरा है अपने वास्त्रिक्ताव को और मूल को समझे इसके लिए मैं अग्रसर हूं आने वाली पीडी जो हुआ जो हुआ लेकिन अब जो आगे पीडी आए उसको ऐस ग्यान नहीं मिले जिससे अपना धरम, अपना मूल स्वत्र नष्ट हो जाए अपना जो वास्त्रिक है अपने जो पूर्वजों ने जिस देश के लिए अपने आन बान शान की मर्यादा रखने के लिए सरवस्वल उठा दिया हो गवरुक्षा के लिए धरम की रख्षा के प्रकरति की रक्षा के लिए जिन्होंने अपना सब कुछ खोया हो और ऐसे आकरनता आकर करें किसी एक दूसरे को टार्गेट कर लें धरम के नाम पे बेरूपियों का चोला धरकर के देश को बदनाम करने की कोशिश करें तो मैं सबी संगटनों से कहना चाहता हूं कि भारत मे यसे इसे संगटन है अलग-अलग जीव शक्ति है कोई बजरंग से ना है कोई क्या है क्या है आरे से यसी बड़ी शक्ती है भारत के पास में अगर वह सारे एक जुट हो जाए बिना किसी का इंतेजार किये बिना किसी का द्वैस भाव रखे हुए तो मैं यह कह सकता हूं कि पुनाय देश को बविश्य का निदी और रखंड भारत को निर्मानों से कोई नहीं रोख सकता है, करना क्या है कि वेदिक गुरुकुल की पुनार इस्तापना हो, हर व्यक्ति को और बच्चे को यही ग्यान दिया जाए, रामायन का ग्यान कराया जाए, पिता का पुत्र का क् अगर तब यह होता है, अपने घर के परती, अपने परिवार के परती, जैसे राम जी ने रख के बताया था, राम जी ने पूरा रख के बताया था, वो इतियासों में पढ़ाई में अगर यह डाल दी जाए, यह अकबर बाबर बिर्बल महान से पढ़ा करके अपने वीर प मैं लिए जाता हूं अगे एप खौज़ हो भी आवश्यक्ता नहीं है आवश्यक्ता उसको हो गी जिसको कुछ स्वार्थ हो में निश्वार्थ निकल पड़ा हूं मेरे पीछे कितना होगा यह मुझे पाता नहीं है पर सबसे पहला मेरा यह लक्षे हो कि गोव की सेवा हो गो गौसाला इतनी होते हुए भी गाउं में इतनी सुनी गाये घूम रही है इसका क्या कारण है इस पर प्रकाश डाला जाना चाहिए गाउं के प्रमुक सरपोंच पंच या ऐसे बुद्धी जीवी व्यक्तियों को मैं कहना चाहता हूं कि अब आप फुल के आगे आगे आपके माध्यम से आवान करना चाहता हूं सब यक्तियों का चाहिए कोई भी संगटन हो धरमका हो और अरेसेसो बजरंगदल हो और भी संगटन हो जो देश के परती लिए हैं बहुत से अखाडे हैं जो संतरिशी मूनी अपने अखाडे पर बैटे में उनको भी कहना चाहता आप भी अपने आस्तिक्त को पैचानो देश्ता मत रखो यह जब सब अपने मूल को पेचानेंगे यानि कि अर्थी वस्ता क्यों खरब हुई कि गव माता को सब भूल गए धंदा को लिया गव माता के नाम से व्यापार चालू हो गए बहुत से जिए गव सेवा हो रही है ह बहुत से पुरुष योगी बैटे हैं जो अपना सब कुछ खोगर चया यानि कि अपने पैट की यूंको चिंता नहीं है फिर भी वह गव से बैठे हैं उनको कोई प्रकाश ने डाल रहा है प्रकास माद डाला जा रहा है चाह सब कुछ है उतना भरा पड़ा है कि वहां को आविश्यक्ता नहीं है तो एसा माध्यम बढ़ना चीए कि नीव से नीव जिस प्रकार ये मदर से चलाते हैं ना फंडिंग से उसे प्रकार मंदिरों के पैसों से धर्म की रक्षा में लगना चीए जिससे वे तीन चीजें फिरी कर देने चीए शिक्षा पानी और अन्त तीन चलता है तो अब जाता है उसको कूछी निरा सुध है जब की सुध्ध चीज अपने को मिल रहे है फिर भी अपन खा रहे है जेड इस प्रे केमिकलों का दिन रात ये तियार कर रहे है किसानों को बढ़ बुल गलाया जा रहा है आने वाले समय में ऐसा हो जाएगा ये देश बंजर हो जाएगा ये केमिकली केमिकल से स्वेम के लिए सुध चीज खाने के लिए नहीं बचेगी इसलिए मैं सब को कहना चाहता हूं कि जाग जाओ समय है किसी का इंतजार मत करो स्वेम को अपना लो ये मीठे जेर से बच जो अपने प्रेतिक अपना पूरा इतियास जा हो ये बहुत रहश्य में ही गुन हैं इनमें चिपे हुए हैं बाजारी दूद वगरे ये चीजों को आप बंद कर दो सुध चीज का परियोक करो मेरा यही लक्षे इस दर्टी के उपर कि मैं वेदी गुरुकुल के स्ताफना करूंगा चाहे धारा कोई भी हो चाहे ती से ह अनयों हो चाहे कोई भी कानून हो मुझे धरम का और राष्ट का कि कर दर això से और सास्थ को किसी भी तरीकिए से अपूर नहीं रभा जाए कि निर्मल मन जन सोई मुई पावा मुई चल छिद्र कपट नहीं भावा इसमें भगवान साफ कह रहे हैं कि निर्मल मन वाला व्यक्ति मुझे प्रिय है जिसके मन में चल भरा हो कपट भरा हो ऐसे व्यक्ति मुझे अफ्रिय नहीं है ऐसेशेधियों को मैं संगी नहीं रखता और तप क्या है सबसे साधना इसके करने से हो जाता है क्ल योग क efficient कर दिये कने के कि लिगि कर दिये और कर देकर गये लिगा देक लिए वह स्मासर का सिनर मफशिव और फ्रॉसियों कर रहा है उम पर रहो है मैं यह तो हमारे पर रखोंगा तो यह है कल्यूग है आए समय नहीं इसको देखते वे गवान ने प'. कि आज ना तंत्र चलने ना मंत्र चलन रहा ना यंत्र चलन कि सबसे बड़ायं требors यंत्र चलना सडीयंत्र चलना अब और सबसे बचना है तो आत्मी ज्यान होना आविशक है कितना वेद पढ़ने से कुछ नहीं होता वेदना को पढ़ो प्यासे को पानी की आविशक था उसको पानी ही पिलो अब उसको पानी की आविशकता है वह प्यासे मर रहा है बिलक रहा है और उसको अगर आपके होगे पकवान खा तो उसको पकवान से नहीं पानी से इसी पानी से मेरे को बात याद है यानि अकबर के समय की अकबर जब पूरा अधिपत्य के लिए पूरा संगस निरंतर लड़ रहा था वो से हुकुमतों को अपने चल बल कपड से अधिनस्त कर लिया फिर भी कुछ ऐसी हुकुमत थी जिन अपना आनबान शान लुटा दी लेकिन वो अपने अधिनस्त नहीं हुई जिसमें मारणा परताब का एक बहुत बेंकर नाम आता है राज भी ऐसा वीर ना हुआ ना होगा ऐसे ऐसे वीर हुए है अपने जिसका सीर्दर अलग हो या लड़ रहा है क्यों क्योंकि वो धर्म उसके साथ में भगव जब ये अगवर इसका सोध किया कि एक कौन व्यक्ति है जिसके कहने मातर से इतने गाटा नाका कुम्ब भढ़ जाते हैं बड़ी बड़े सब बिना कहें बिना निमंतर दिये आज पर वो मनाने लग जाते हैं तो यह सब जगति कौन है उसके पास चलते हैं जगति की करते कर सबसे बड़ा सुक्या है सबसे बड़ा सुक्या है सबसे बड़ा सुक्या है संतोष संतोष का मतलब जहां मिल गया वहीं रह गया जो मिला वह पा लिया जो नहीं मिला उसे चिंतित नहीं हुआ संतोष अगर है तो ही सुकी हो सकता है नहीं तो नहीं हो सकता तो ब्रहामन संत और यह बात कहने के बाद में आप विचार करना जो मैं बात कह रहा हूं जानी कि ब्राह्मन के पाँ आके देखा तो फटी दोती थी सब कुछ तो अकपगन ने कहा कि इसका यह हाल है इसके नाम पे लाको क Kyodok मार हैं और जो मेंडेर बेटा है इसका यह हाल है तो इसका क्या है तो उसको पूछ आ कर रहे हो किसी के लिए कर रहा है मैं तो जो कहता है कि यह झो जो फैसे बुमी वह से वायू ऐसे अगनी आसे और नहीं तो पूरे पांच तत्वी भगवान है ये प्रकरति समगर भगवान है इसका कोई आकार नहीं है वो निराकार है और वो यही कहता है कि तुम जिस रूप में मुझे देखोगे मैं उसी में मिल जाओंगा इस विशे में तो कभी मत जाओ के वो ऐसा है वो उसका ऐसा है ये तो अपने आप में एकतर के सा डाल दिया गता है ये इसमें लड़ते रहें मरते रहें और हम अपना काम करते रहें हम ये नहीं कहेंगे कि तुम जिसको मानो मानो पत्थर को मानो कि तुम के भाव के बसमे है भगवान भाव नहीं तो कुछ भी नहीं मूरत है पाशान और भाव तो पाशाणों से प्रकट हो इन वगवान भव के वसमें वान के वद्वान भाव के वसमें उसको प्राप्त करो थोड़ाक तो चलो अब इस विशे में आया अकबर देखा कि मैं इसको खरीद लू यह तुमें यहां का राजा हूं सब को चूं इसको लूब देऊ लूब दिय अगर प्रहार कर दिया जाएगा तो आने वाले समय में ये अपने गुलाम हो जाएंगे ये बड़ा सडियंतर था उनका जड़ाई करके देख लिए सब कुछ सडियंतर करके देख लिए हाथ कुछ नहीं लगा वापस वो कि वही कभी महराना जग जावे तो कभी परतिराज च कि लिए अपना-इतियाज अमर कर जाएगाा कि खेते हैं अंतियाज बढ़ो शोब तो लो तुम क्या करोगे तुम्हार क्या इतियाज लोगा तुमारे आनी वाली क्या घ्माना दिरे और हाथ में चुड़िया पेन के सब कुछ से गया यह कहे आनी वाली पीडी लेकिन ये क अभी नहीं हो तो अगबर ने जब उसको इतना प्रनलोबन दे दिया तो भी वह नहीं माना क्योंकि वह अपने धरम के साथ अपने करम के साथ विस्वास गात नहीं कर सकता था उसको तो वह चलाने वाड़ा था वह देता था वह वास्त्विक जानता था उसकी आएने से पहले कोई मुझे नहीं मार सकता शकी अच्छा पत्ता भी नहीं सकता था अकबर ने लोब दिया कि तुम्हें ल tendon आधा राज ले ले-लो सब कुछ ले-लो फिर भी नहीं का। कि अधर नहीं.... इतना केहने के बाद भी जब उसको बहर बहर का अगर मैं राजा हूँ गुजे उन्द कर सकता हूं तु जाए कर दिस दो पता नहीं गार्गक tyika हो ऑप तक वर यह गए अन्द कर दो घूए When कीमत आखता है कि यंदि ये कीमत मेरे लिए कुछ भी नहीं है यह अवाज नहीं दो हूं तब तक तो पता नहीं क्या आजाओ पूरा समुद्र बना में कि अच्छा राजा ऐसा है कहां ऐसा ही है कि जल ठीक है अब ये विचार कर तुम बहुत रेखिस्तान के अंदर पस गया दूर दूर तक तेरों को जल दिखाई नहीं दे रहा है और तेरों को जल की आवश्यक्ता है नहीं तो तेरा प्रान अवरूत हो सकते हैं उस समय में म अच्छत मुल्य तुम जो मांगोगे वह मैं दूंगा पर मुझे बहुत जल पीना है क्यों अच्छा राजा मान लो फिर भी मैं उस मुल्य में जल नहीं देंगा फिर आप क्या करोगे और बढ़ाऊंगा वह कितना लेना चाहेगा मैं उसके मुक पे छोड़ दूंगा फिर जलो मैं फिर भी नहीं दूतो क्यों अगर ऐसी आपति आ गई है मैं जल के बिगर अगर मर रहा हूं अगर मैं मरी रहा हूं मेरे प्रान अवरूत हो रहे तो मैं उसको पूरा राज भी देने के दियार हूं क्यों अच्छा राजा और अगर मैं फिर भी ना दूतो क्यों रा ढात्रापत करूंगा पीजैंगार faithful झाट्या कर दूंगा या फिर दिद्डल प्रोव मं तुम जितना ले ना चाओं लेकर कि मुझे से यह तब गाग राजा इस फिर इतनी उकाट है तेels और पर ब्रामान देवता करदमों में लोट गया हुए तो कहीं राजां तेरी इतनी ओकाथ है एक जल की कीमत तु मुझे खरीद नहीं आया है जा बहुत चे आया होंगे तो किसी को नहीं खरीद आ खरीद जा जो व्यापारी बैट है जो धन के भूके बैट है ना उनको खरीद ताकि हमारे को भी पता चले कितने ऐसे व्यापारी बेटें जो दनके लोब में धरम के नाम पर अर्थिविस्ता बिगाड रहे हैं यह है इसलिए जीवन को जीवों और हर ब्राम्मन को संधिया वंदन और वेद गाहित्री का पाड़ करना चीए गाहित्री मंत्र का नित्य जा बjacार अपकर कुष्बन भूल गया है विसिया करम भूल गया है व सि प्यक्ण का नदक्रम भूल गाया है उच्छलों के यह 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 क्या है व राम हुपूल rage asp biz जो ज directement के लिए युदाम草र उट्टी हो गया यह क्या है व डाम है द द्विसय यहा शुट्र गयां थे शोट लुखन, लुखन, सेनद में बना लिए अपने नाम से पता नहीं। व्यवेस्ट्रिक्त पेचानु अब आप विचार करना कि इसमें खाया यह करम इस से आगर आप नहीं बोलोगे लिए पूरा एक विवेकmented सदक्रा का से इसे ब्राह universe ये भगवान विडाढ शुरूब नार्यान के मुख्स atum न हो कि च signific that उनके आधध तो काटो गया क्षुण को काटो गया शुद्र को काटो गया वेश्य को काटो के शरीर घड़ा आज क्यों पड़े हैं गया चारन तो कर दिए गए यह कि संचित करेगा ज़िस्ट्र है इसको बोल गया सारा भार इसने जयन्र रखा तो जातिया तो बना धी गईती-चार बढ़न चार आश्न में वास्तिविक्ता पर जीवे तो यह मैं चाहता हूं कि बहुत जल्दिये ढोगी पाखंडियों की दुकाने बंद हो जाएगी और जिस दिन ये ढोगी पाखंडियों की दुकाने बंद हुई तो पुन्य नया एक राष्ट का सुरज खिलेगा और जन जन जागरण में बच् ग्रष्टी की रचना कЙंति उन्होंने इतियास में वर्रनन किया था और यह प्रमान एक बिना रश्टी को सन्यासी नहीं और जicking जिसने ग्रश्ट को सन्यासी नहीं बन सकती तो वो जैडव्या जी ने रचना कर दिपहले से बता ढिए कितना से बड़ा सत्ने आपणोंई क काम मिनी के संग काम जागे ही जागे तो एक व्यवस्ता की दी थी मनुष्य ने जब मनुष्य की इसक्ताफना करी थी कि भाई ये विश्य है एक दूसरे के पत्ति पत्नी क्या भगवान के पत्निया नहीं थी क्या क्या रिश्यू मुनियों के पत्निया नहीं थी क्या वो कहां पर्षब्ष हो ग्याय को व थे लिए कर रहे हैं तो वह भी क्रूद्स बन सकता ह। मैं क्योंकि जीवन में संगर्स जिसके नहीं हैं वह मांनी ju नहीं सकता अब इसन विचार करो Опने देवुताओ कि आज जयो कि के जीवन किको है तेस ना डिर्ट को को वह मिला बहुत हुँआ हु क्या कितना संग्रस नितर अब छल्टे तो नेरा ने अम्रत का पान कर लिया चल्टे फिर भी वर his keys कैलाते हैं ऊईधर माहदेव ने विष्का पान किया अब फिर अबनेगे आद विष्का पान किया वादेव को कि ऑला ते क्यों ग्यां बंचिदिया नांब ल accommodता समुजग जब हेट पक्याथ चहुदारतन की प्राप्ति हुई और हलाल विष्प भी हुआ तो इन्हों ने पान गया जब से निलकंट इनका नाम कहलाए गया और वोई निलकंट में आप और हम सब बेटे हैं और आनंद ले रहे हैं और इसी निलकंट की खिर्पा से भूद कुछ होने वाला है जे मेरा विष्वार से क्योंकि जगा में प्रभाव है जगा का चमतकार इसके प्रभाव को जो समझ पाएगा जो इसके प्रभाव को जानता है और बहुत से ही लोग यह हैं जो आये हैं आते हैं बहुत किछ बढ़ रहे हैं कुछ कहने की जृत नहीं है यहां कोई मंत्र नहीं है, कोई जाड़ा नहीं है, ऐसा नहीं है कि किसी को बोगला है जा रहा है, सेल्फ है, आओ, एक कांद में अपना आनंद करो, अपना ज्यान करो, और अपने कारिये विवेक के परति लग जाओ, जैसे वह कहते ना, वो नीम के ओली बाबा फेस्बुक का वो सबसे पहले आया, कुछ नहीं ता, गारी अलमान चालीजा का पाड़ किया, राज वर्ड के अंदर फेमस हो गया, तो यह अध्यात्म को अपने आप से मिलो, अपने आप की खोज करो, और व्यक्ति एक डिप्रेंट होता है, यह फिंगर्पेंट और आंखों की पुतलिय और पॉसकर swings फोड़ को जानना पड़ता है, भगवान है वक्ति को कुछ नहीं देके सहता है, और फेमस होता है, और इसकट प्यचाना होता है, और जो पेचान जाता है उसका राज है, अबांए बेढ bakrijk या जुनमें, पह फेड़ बखर कस बंकिया चले तो, कोई वेल्यों इसलिए अपने आपको ऐसा बनाओ और ऐसा संजोदो कि आने वाली पीजी तो याद करें करें तुम्हारे नाम से इतियास बन जाए आज मीरा भाई ने कौन सी डिग्री ले रही ती साथ और डिप्लोमा नहीं था को कागज का परमान पत्र नहीं था वह उति पास रम नाम का डिप्लोमा तर जो लोग से नम से करते हैं तभमा आज क्या बढ़ा मो अंदर और यह वारक्षन क्यों क्योंकि जातिगत्उत बंद कर देने चीघें और व्यक्तिगत्उतों चालो कर देने तो इसको बंद कर दो नहीं इसके आवेशकता है देश में आज निया पहले से चली आ रही विवस्ता इस पुरानिक विवस्ता है जाने कि मैं अर्थ शासर की जब इस्ताफना कीतना तो उसके अंदर संपूर विवस्ता लिकी गई है चंदरकुप्त मोर या अशोक सम्राड का अकंड भारत का यह इस्ताफना रहिए यह स्टीक है दीरे दीरे टुख्रों में बाड़ दिया गया है यह विश्चे नहीं होता है विश्चे यह है कि अपने मोल को प्चाने अपने ऐस्ति को पेचाने वानियं बनी बंश्ग्र के तन हमारे बारत में आज बेसे से जनिनी बांज़ दीर मति गमाज्य नूर ऐसे इसे वीर गाता है अपने देश में लक्षमी धन नहीं इंपोडेंट है इंपोडेंट है ग्यान दुनिया में दूर लब है ग्यान अगर आपके पास है तो आप सब कुछ जी सकते हैं इसलिए भगवान में जो फिंगरफेंट इफ्रें जो अफ़ेश्राव कन्यान करओंगे जय माँ भारती है जय मोनी इलकड़मादेनी है तो अधर्शी सब्सक्राइब कर दोफेंट के अरुच देट है जए अधर्शी के लिगाने लिगारी वेश्रेंट में आभएंट फिसराणी नहीं इनक्तिकन ऐख कर दो करूघ कर दिकन अज़ बच्चों को भी यही सुक्षाए कि भी यह बने फूरी के बच्चे वो भी आ रहा है तिल कंपाते अपर देखिन करें और उनका आसे रहा है लाफ देखिन के लिए आज मंदर कंचे शेफ करें दो परपर हो रहे हैं अज़ नहीं आज़ बातना स्थाइब कर दो झाल झाल निदी से निसे इंच, समय धाशा आपरागीом अ कि आ जापकी fire कि मानल, नोस्ञ नोकी जिद थेcakा कि भी आयाल अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कर जाना और यह मेरा इंस्टा इडिये इसा फोलो कर लेना अब निकल रहे हैं घर मिलते हैं अगले व्लोप में तब तक ले बाई झाल